नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे ms word के अंदर नोटबुक का पेज किस प्रकार से बनाया जाता है, किस प्रकार से नोटबुक को प्रिंट किया जाता है और नोटबुक का पूरा काम किस प्रकार से किया जाता है, वो इस वीडियो में अपन जानने वाले हैं। जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ms word में हमने यहाँ पे एक नोटबुक का पेज बनाया है, सेम टू सेम पेज बना के हम आपको बताएंगे ये पेज आप किस प्रकार से ms word में बना सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, एंड तक देखते रहिए। तो सबसे पहले अगर आपको ms word में आपका कोई भी वर्जन हो, चाहे आपके ऑफिस दो हज़ार सेवन हो या दो हज़ार दस हो, कोई सी भी अगर आपके पास ऑफिस हो, ऑफिस का वर्जन हो, तो आपको ms word ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक नया पेज ले लेना है। तो हम यहाँ पे कंट्रोल एन करके यहाँ पे एक नया पेज ले लेते हैं। तो नया पेज जैसे आप लेते हैं उसके बाद सबसे पहले आपको करना क्या होगा, जो आपका पेज अगर आपको बनाना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे थोड़ी पेज लेआउट में जाके पेज की सेटिंग करनी होगी। इसकी मार्जिन है वो जीरो करनी होगी। मार्जिन क्या होती है, जैसे यहाँ पे आपको कर्सर दिख रहा है, यहाँ पे जो जगह दिख रही है चारों तरफ जो पेज के अंदर जगह रहती है उसको आपको जीरो करना है। तो उसके लिए आपको पेज लेआउट का ऑप्शन है उसमें आपको जाना होगा। फिर आपको यहाँ पे एक मार्जिन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे नीचे कस्टम मार्जिन का ऑप्शन है वो दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे मार्जिन का ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे टॉप बॉटम लेफ्ट राइट इस प्रकार से यहाँ पे मार्जिन छोड़ी हुई है, मतलब यहाँ पे चारों तरफ पेज की इतनी इतनी जगह, इतनी सेंटीमीटर जगह वो छोड़ी हुई है। तो यहाँ पे आपको जीरो करनी है। आपके मार्जिन अलग अलग हो सकती है, आप यहाँ पे आपको जीरो करनी है। टॉप बॉटम लेफ्ट राइट सारी जगह आपको क्या करना है, जीरो करना है और ओके पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका कर्सर है वो यहाँ पे आ जाएगा, मार्जिन बिल्कुल जीरो हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या है, आपको इंसर्ट का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमें यहाँ पे पेज बनाने के लिए जो लाइन्स है वो हमें बनानी होगी, तो उसके लिए हम यहाँ पे इंसर्ट का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है उस पर हम जाएंगे। इंसर्ट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे टेबल पे जाना होगा। टेबल पे जैसे आप जाएंगे तो यहाँ से आप टेबल बना सकते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पे इतने ऑप्शन दिए हुए हैं टेबल बनाने के लिए। तो यहाँ पे आपको एक इंसर्ट टेबल का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पूछेगा नंबर ऑफ कॉलम्स, मतलब आपको कितने कॉलम बनाने। तो हम जो नोटबुक है वो जो एक लाइन की हम कॉपी बोलते हैं वो हमारी नोटबुक है, तो यहाँ पे आपको एक कर देना है कॉलम का। और यहाँ पे जो पूछ रहा है कि नंबर ऑफ रो, मतलब आपको कितनी कितनी लाइन की आपको है नोटबुक है वो आपको बनानी है। तो यहाँ पे आपको अगर आपको तीस, तीस लाइन की बनानी है तो आपको यहाँ पे तीस डाल देनी है, बीस बनानी है तो बीस डाल देनी है। जितनी भी आपको लाइंस की नोटबुक रेडी करनी है वो यहाँ पे आपको डाल देनी है और फिर आपको ओके पे क्लिक करना है। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे तो उतनी रो आप जितनी बोलोगे उतनी रो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ पे आपकी रो आ चुकी है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लस का ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे आइकन है वो दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जितनी भी रो है वो ऑल सेलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद में यहाँ पे आपको लेआउट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक हाइट का ऑप्शन दिखाई देगा कि आपको जो आपकी रो है उसमें उसके अंदर आपको मतलब कितनी हाइट चाहिए, मतलब आपको रो कैसी चाहिए। तो आप जितनी भी आपको रो जैसी भी चाहिए उस प्रकार से यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जीरो पॉइंट सेवन ले रहा हूँ, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो प्लस का आइकन है उस पर आपको क्लिक पकड़ के रखना है माउस से और आपको नीचे आना है। जैसे आप जितने नीचे आएंगे उतनी जो ये रो है नीचे आ जाएगी। तो यहाँ पे हम इतने नीचे आ रहे हैं, यहाँ पे इतना जो हमने स्पेस है वो खाली कर दिया और बाकी रो यहाँ पे नीचे चली गई, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं पेज में नीचे रो नहीं है तो आपको जो नीचे वाली रो है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका कर्सर यहाँ पे आ जाएगा। फिर यहाँ पे आपको टेप प्रेस करना है। जैसे आप टेप प्रेस करेंगे तो आपकी रो है वो बढ़ती जाएगी। तो आपको पेज के अंदर नीचे नीचे कितनी जगह छोड़नी है उतनी आपको रो यहाँ पे इस प्रकार से ले लेनी है। तो ये हमारी रो है वो इतनी आ चुकी है, हमारे पेज के अंदर पूरी रो बन चुकी है। पूरी रो कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ पे जो ऊपर अगर, अगर आपको मैं पेज दिखाऊं तो पेज में हमने जो ये रेड लाइन्स जो बनाई है, फिर आपको ये बनानी है। उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको इंसर्ट के जो ऑप्शन है उसमें जाना होगा। इंसर्ट के ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे सेपेज का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लाइन्स का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इसके अंदर जो फर्स्ट वाली लाइन है उसका आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको जो आपको लाइन वो जो कहाँ तक खींचनी है उस उस हिसाब से आपको यहाँ से प्लस का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इससे आपको माउस से पकड़ के वो खींच लेनी है। तो माउस से आपको शिफ्ट के साथ, शिफ्ट का बटन है उसको प्रेस करके आप माउस से ऐसे लंबी लाइन आपको खींच लेनी है। बाहर जाती है तो उस लाइन को जाने दीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको जो आपका जो कीबोर्ड के अंदर बटन है एरो है की है, उससे आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे ऊपर आपको जैसे भी आपको लेके जानी है वहाँ पे आप लेके जा सकते हैं। फिर आपकी जो लाइन है उस पर आपको क्लिक करना है। अगर आपकी क्लिक डायरेक्ट पहले ही अगर आपको फॉर्मेट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो मतलब आपकी लाइन सेलेक्ट है, अगर सेलेक्ट नहीं है तो आपको उस पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आप यहाँ पे आपको फॉर्मेट का ऑप्शन जाने के बाद यहाँ पे आपको शेप आउटलाइन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इसका कलर है वो चेंज कर देना है। तो यहाँ पे मैं रेड कलर इसका कर रहा हूँ। फिर यहाँ पे वापस आपको शेप आउटलाइन है इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और इसकी जो चौड़ाई है वो आप यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। जितनी आपको चौड़ाई चाहिए वो आपको यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं इसकी चौड़ाई है वो तीन बाई चार पीटी रख रहा हूँ और आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। उसके बाद आपको इस लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इस इस लाइन को कॉपी करना है। कॉपी करने के लिए आप इस लाइन जो आपको अभी कर्सर दिख, दिखाई दे रहा है, ये कर्सर आपको लाना है इस लाइन पे। जैसे आप जो आपका कर्सर लेके जाओगे तो ये प्लस टाइप का आइकन आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करना है। कंट्रोल प्रेस करने के बाद ये लाइन है आपकी माउस से आप, माउस से पकड़ के आप जैसे खींचोगे तो इसकी लाइन है वो कॉपी हो जाएगी। कॉपी होने के बाद इसको आपको छोड़ देना है। छोड़ने के बाद इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं, जो कीबोर्ड के बटन है उससे आप एडजस्ट कर सकते हैं और ये आपकी लाइन है वो बन चुकी है। फिर सेम इसी प्रकार से आपको यहाँ पे खड़ी लाइन है, जो हाइट वाली लाइन है वो आपको बनानी है। उसके लिए भी आपको आप चाहे तो इंसर्ट में जाके यहाँ पे वापस शेपेज के अंदर जाके आपको लाइन चूज कर लेनी है और यहाँ पे आपको लंबी एक लाइन है वो आपको निकालनी है। तो यहाँ पे मैं पकड़ के ऐसे लंबी लाइन निकाल दूंगा। अगर आपका जूम सौ परसेंट है तो आप लाइन है ना, अब शिफ्ट का आपको प्रेस करना है तो आपकी लाइन है वो सीधी रहेगी। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये लाइन इतनी दूरी बनी है। एक साथ अगर आपको लाइन बनानी है तो उसके लिए आपको इस लाइन को डिलीट कर देना है डिलीट बटन से, और आपका जो जूम है यहाँ पे सौ परसेंट है उसको आपको कम कर देना है। मतलब आपको इतना कम कर देना है कि आपको पेज अपना पूरा दिखाई दे। उसके बाद आपको वापस इंसर्ट में जाना है और सेपेज के अंदर जाना और जो लाइन्स का ऑप्शन है उसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपकी लाइन से आपको वापस प्लस का जो आइकन दिखाई दे रहा है उससे आपको माउस से पकड़ के शिफ्ट बटन आपको प्रेस करके रखना है और एक लंबी लाइन आपको ऐसे खींच लेनी है तो आपको पूरा पेज दिखाई देगा। ठीक है, बाहर तक जाने देना है। फिर आपको जो आपको कीबोर्ड में जो आपके एरो है उससे आपको इसको एडजस्ट कर देना है। तो यहाँ पे मैं एडजस्ट कर देता हूँ। वापस आपको जूम कर लेना है, आपकी लाइन बनते ही आपको सौ परसेंट जूम कर देना है तो आपको ये सही दिखेगी। ठीक है, उसके बाद इस लाइन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ये फॉर्मेट का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पे शेप आउटलाइन है, इसके अंदर आपको इसका भी रेड कलर कर लेना है और इसकी जो चौड़ाई है वो आप जो इसकी मतलब मोटाई है वो आप यहाँ से रख सकते हैं अपने हिसाब से। तो मैं ये तीन बाई चार रख रहा हूँ और फिर आपको वापस इस पर क्लिक करना है, इसी लाइन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वापस आपको कंट्रोल के साथ इस लाइन को भी आपको कॉपी कर लेना है। तो इस लाइन को भी मैं कॉपी कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से कॉपी कर लेना और फिर एडजस्ट कर लेना। तो ये हमारी लाइन है बन चुकी है, इसको आपको जैसे चाहिए एडजस्ट कर सकते हैं कीबोर्ड के जो एरो की है उससे। तो इतना पेज हमारा वो रेडी हो चुका है। उसके बाद हमें जो ये वाला पोर्शन है डेट पेज नंबर, ये जो आपको डिज़ाइन दिख रही है ये हमें बनानी है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे वापस हमारे पेज पे आ जाना है और इंसर्ट के अंदर जाना है। वापस आपको से पेज के ऑप्शन है उस पर आपको जाना होगा और यहाँ पे जो आपको मतलब किस टाइप का आपको बनाना है वो आपको यहाँ पे सेपेज आपको जो है चूज कर लेना। तो मैं इस प्रकार का बनाना चाहता हूँ तो ये सेपेज है मैं ये चूज कर लेता हूँ जो हमने यहाँ पे दिया हुआ है, जो हमने पेज बनाया हुआ है सेम उसी प्रकार का मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे सेपेज आपको वापस सेपेज पे क्लिक करके इस सेपेज को आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको माउस की सहायता से इस सेपेज को बना लेना है। तो मैं इस सेपेज को बना लेता हूँ और फिर कीबोर्ड की की है जो एरो की है उससे आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं आपको कहाँ पे इसको रखना है। फिर आपको यहाँ पे इसको सेलेक्ट ही रखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको फॉर्मेट में जो सेव फिल का ऑप्शन आपको दिखाई देगा उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे नो फिल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे शेप आउटलाइन है, इसके अंदर आपको इसकी आउटलाइन है और आपको रेड कर देनी है और इसकी जो मोटाई है, इसकी लाइन जो मोटाई है वो आप यहाँ से कम कर सकते हैं, आपको जैसी चाहिए आप यहाँ पे कर सकते हैं, जो आपको अच्छी लगे वो कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको इतनी एक पे रख रहा हूँ, ठीक है, एक पे रख रहा हूँ मैं, आप भी अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर आपको और ये अगर पतली लगे तो इसको आप मोटी भी कर सकते हैं, फॉर्मेट में जाके यहाँ पे आप मोटी भी कर सकते हैं। तो मैं इसको थोड़ी मोटी कर लेता हूँ ताकि अच्छी लगे, ठीक है, इतना काम हो गया। फिर आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है, इस पर जो आपका जो आपका शेप है इस पर आपको क्लिक करके आपको राइट क्लिक करना है। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे क्लिक करके तो आपको यहाँ पे एड टेक्स्ट का आपको ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। ए टेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप कुछ इस जो आपका पेज है इसके अंदर आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। तो उससे पहले टाइप करने से पहले आपको बता दूं, आपको होम ऑप्शन में जाना होगा और यहाँ पे आपको कलर चूज करना होगा। तो यहाँ पे मैं रेड कलर ले रहा हूँ, आपको भी जिस भी कलर में यहाँ पे जो आपके नाम है वो लिखने हैं वो आपको कलर चूज कर लेना है। तो मैं रेड कलर ले रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं ऊपर ऊपर अपनी डेट लिखूंगा, तो डेट लिख के और फिर आपको डॉट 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 इस प्रकार से आपको लिख देना है। डॉट डॉट लिखने के बाद आपको यहाँ पे एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद हमें नीचे नाम लिखना है पेज नंबर। तो यहाँ पे मैं पेज यहाँ पे लिख दूंगा पेज स्पेस नंबर।
इस प्रकार से आप यहाँ पे लिख सकते हो डॉट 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 इस प्रकार से मैं इसको लिख दूंगा। इतना लिखने के बाद इनके बीच में जो यहाँ पे दूरी है तो आप फिर आपको यहाँ पे कंट्रोल ए प्रेस करना है। जैसे आप कंट्रोल ए प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपका ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। ऑल सेलेक्ट होने के बाद आपको यहाँ पे होम के अंदर यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाएगा लाइन स्पेसिंग, मतलब आपको लाइन स्पेस का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो ये नाम है वो ऑटोमेटिकली बीच में लिख के आ जाएगा। और आपको अगर इस शेपेज को एडजस्ट कर सकते हो छोटा बड़ा, जैसे भी आप चाहे यहाँ से आप तीर से ऐसे पकड़ के खींच के इसको छोटा बड़ा कर सकते हो और अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हमें जो एक डिज़ाइन और थी हमारी ये वाली डिज़ाइन, इसको हमें बनाना है। उसको इसको बनाने के लिए बस बहुत ईजी है, आपको इंसर्ट में जाना होगा और शेपेज के अंदर जाना होगा। और जैसे आप शेपेज के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आपको ढेर सारी डिज़ाइन है वो आपको यहाँ पे दिखने को मिलेगी। उसी के अंदर यहाँ पे अगर आपको मैं दिखाऊँ तो ये भी डिज़ाइन है, हमें यहाँ पे देखिए ये वाली डिज़ाइन है हमने बनाई थी, ये ऑटोमेटिकली बन जाएगी। आप बस इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ड्रैग करना है। ड्रैग करने के बाद आपको इसको एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सेव फिल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है फॉर्मेट के अंदर, इसमें आपको नो फिल रखना है। और यहाँ पे जो आउटलाइन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसमें आपको कलर चूज कर लेना है अपने हिसाब से, जो भी कलर आपको पसंद है वो यहाँ पे आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रेडी कलर ले रहा हूँ। तो ये हमारा पेज है वो कंप्लीटली बन चुका है। जैसे ये पेज मैंने ये ब-, ये वाला पेज बनाया उसी हिसाब से हमने ये वाला पेज बनाया। जो भी चीज़ें आपको ऊपर नीचे अगर लग रही है या थोड़ी बहुत उनमें जो चीज़ें आ रही है वो अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं माउस या कीबोर्ड की सहायता से उनको सेलेक्ट करके। तो ये हमारा इतना काम कंप्लीट हो चुका है। अब होता है प्रिंटिंग का काम, इनको प्रिंट कैसे करें। तो प्रिंटिंग के लिए आपको करना होगा, जो आपको यहाँ पे अगर आपको यहाँ पे दिखाई देगा प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर ये आपको ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है तो आपको यहाँ पे कंट्रोल एफ टू प्रेस करना है। कंट्रोल के साथ एफ टू जैसे आप प्रेस करेंगे तो आपका जो प्रिंटिंग का ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आपका पेज है यहाँ जो आपको दिख रहा है उसी प्रकार से आपका पेज है वो प्रिंट होगा। तो यहाँ पे आपका नंबर ऑफ कॉपी, जितने आपको कॉपीज मतलब जितनी नोटबुक में आपको पेज बनाने उस हिसाब से, जैसे मुझे यहाँ पे 120 पेज की नोटबुक बनानी तो मैं यहाँ पे कॉपीज के अंदर 120 लिख लूंगा और जो भी आपका प्रिंटर है यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। और आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ करना नहीं है और आपको बस प्रिंट पे कंट्रोल पी करके आपको इसको प्रिंट दे देना है। तो आपकी 120 कॉपीज है वो आ जाएगी। फिर उनको चिपका के हम यहाँ पे एक नोटबुक बना सकते हैं। फिर उसका हम कवर भी प्रिंट करके इसी प्रकार से design करके कवर भी बना सकते हैं, वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आपको सीखना है कि कवर किस प्रकार से बनाना है तो आप कमेंट कीजिए, वो भी मैं उस वीडियो में बता दूंगा कि कवर किस प्रकार से बनाया जाता है। बस दोनों को प्रिंट करके फिर यहाँ पे चिपका के हम 120 पेज की नोटबुक बना सकते हैं। तो इस प्रकार से ms word का यूज करके नोटबुक या बुक्स है वो बनाई जाती है। वीडियो अच्छा लगा, जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching, मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में।